Welcome back to my channel Icing Cooking. मैं हूँ
चलिए दोस्तों, आज कुछ नया सीखते हैं। आज की वीडियो एक ऐसा केक है फ्रेंड्स जो कि अक्सर हम ज़्यादा पाउंड में बनाते हैं और आज मैंने इस केक को बहुत कम में बनाया है। एक पाउंड में एक केक बन के रेडी हो जाएगा। तो इसे बढ़िया से पहले आपको फिनिश कर लेना है और फिनिश करके फ्रेंड्स इसे कुछ देर के लिए आपको फ्रिज में रख देना है, क्योंकि गर्मियाँ आ गई हैं ना, फिनिशिंग करने में टाइम लगता है और क्रीम मेल्ट होने लगता है। इसलिए मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि आप एसी का इस्तेमाल करें। एसी में करने से कोई इशू नहीं होता, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना फ्रेंड्स कि हमारे हथेली की गर्मी से ही क्रीम जो है ना मेल्ट हो जाता है। तो हमने लिया एक कटोरी, ये है एक पाउंड का केक फ्रेंड्स। तो आप उसके ऊपर का जो सरफेस है वो देखें, उससे छोटी सी कटोरी ले ताकि आपको हल्का सा बॉर्डर जो है वो मिल जाए। और ऐसे आप इक्वली करेंगे ना तो राउंड शेप नहीं होता और इससे एक बार में इक्वली राउंड शेप हो जाएगा। तो ये बिगनर्स के लिए फ्रेंड्स। और ये हमने फ्रेंड्स यहाँ हमने पाइपिंग बैग में जेल डाला है, इसका इस्तेमाल हम करेंगे क्योंकि वो केक ब्लू होता है।
पाइपिंग बैग में हमने जेल लिया है, न्यूट्रल जेल है फ्रेंड्स ये, और इस तरह से उसमें मैंने ब्लू कलर डाल दिया है। थोड़ा सा पतला करने के लिए आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से पूरा हम केक के ऊपर डाल देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया राउंड आया है। अब इस स्क्रैपर की हेल्प से हम हल्के हाथों से इस पूरे जेल को केक में बढ़िया से स्प्रेड कर देंगे ताकि एक अच्छा कलर आ जाए। और जो कि आ चुका है फ्रेंड्स। जेल जब आप इस्तेमाल करते हैं तो पाइपिंग बैग यदि लेते हैं तो आप अच्छे से उसके ऊपर जेल जो है स्प्रेड कर सकते हैं। पहले आप पाइपिंग बैग से डालिए और फिर स्प्रेड कीजिए। ये फ्रेंड्स आइसक्रीम स्टिक है, उससे स्ट्रेट लाइनिंग मैंने खींच दिया है। दो लाइनिंग हमने खींचा है इस तरह से। इसके बीच में हमने नोज़ल से, एक छोटे वाले नोज़ल से ड्रॉ किया राउंड। और ये है क्रीम जिससे कि हम आंखें बनाएंगे। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बताती हूँ, हम Doraemon cake बना रहे हैं जो कि बहुत कम क्रीम में और एक पाउंड में बनाया मैंने, क्योंकि आजकल जैसे कि Doraemon cake जो है हम लोग ज़्यादातर क्रीम से भी, वो भी वीडियो मैंने डाल रखी है, क्रीम से भी हम लोग ऊपर डिज़ाइनिंग कर देते हैं। लेकिन आज मैंने सोचा कि आज क्रीम से ना करके मैं ऐसे ही स्केच कर देती हूँ। तो ये टूथपिक से पहले मैं केक के ऊपर स्केच कर लूँगी। देखो फ्रेंड्स, इसका फ़ायदा ये है कि यदि कहीं गलती होती है ना तो आप फिर से आप उसको ठीक कर सकते हो, लेकिन यदि कलर अभी यूज़ कर दोगे तो पूरा केक जो है ना वो गंदा हो जाएगा। तो पहले आप हमेशा कोशिश करो कि टूथपिक से ड्रॉ कर लो, जैसे कि मैंने अभी किया है और ये पूरा ड्रॉ कर लिया है मैंने। अब मैं लूँगी पाइपिंग बैग में Chocolate, मेल्टेड Chocolate भी आप ले सकते हैं, और या तो आप जेल में कोको कोला कलर मिला के उस तरह का कलर बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने उसमें राउंड कर दिया इस तरह से, और ये राउंड जो है आप नोज़ल के बैक साइड को यूज़ करके कर सकते हैं। तो जैसा छोटा चाहिए तो छोटा कीजिए, बड़ा चाहिए तो आप बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि जैसा बड़ा केक आपको होगा, जितना बड़ा उस अनुसार ही आप वो चीज़ बनाएंगे राउंड शेप का। तो यहाँ देखिए पूरा मैंने इस पर कर लिया है अच्छे से ड्रॉ। और Chocolate का बेनिफिट ये होता है फ्रेंड्स कि मेल्टेड Chocolate यदि आप डालोगे तो वो जैसे ही ठंडी चीज़ों पे जाएगा ना तो वो बढ़ता नहीं है, उस वो फैलता नहीं है और एक जगह वो स्थिर रहता है, इसीलिए हम मेल्टेड Chocolate का ही इस्तेमाल करते हैं। यहाँ यूज़ होगा रेड जेल और यहाँ मैंने रेड जेल डाल दिया। जैसे बीच में हम यूज़ करेंगे येलो जेल कलर, तो बहुत ही इजी तरीके से हमने ये केक बना के रेडी किया, बहुत ही कम समय में बना के रेडी किया था फ्रेंड्स। तो मैंने सोचा चलो अपने दोस्तों से ये ट्रिक जो है शेयर कर देती हूँ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और नए अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कीजिए।